नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज है आपका सेकंड अप्रैल और उसी के साथ साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो भी वीडियो आप चेक कर रहे हैं वहाँ पे आप लाइक ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि इस वीडियो को ज़्यादा व्यूज़ मिले। और उसी के साथ साथ अगर आपको रेगुलर अपडेट चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट में जाके सारा जो फाइनेंशियल न्यूज़ है, स्टॉक मार्केट का एनालिसिस है, म्यूचुअल फंड का एनालिसिस आप चेक कर सकते हैं। सब इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो आपका कवर किया जाता है। हमारे Telegram Group को आप ज्वाइन कर सकते हैं, Google News में आप रेगुलर अपडेट्स पा सकते हैं। और उसी के साथ साथ अगर आप सारा कंटेंट एक्सेस करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से मेंबरशिप के माध्यम से एक्सेस कर पाएंगे। मेंबरशिप है, मंथली मेंबरशिप है टेन रुपीज़ पर डे और ईयरली मेंबरशिप है फाइव रुपीज़ पर डे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। <clears throat> सो इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो हमने देखा है वो ये है आ, कि अभी पब्लिक डोमेन में, जैसे मैं बार बार कह रहा हूँ कि आपका जो है एक इंटरनल इकोनॉमी जितना भी अच्छा हो, सीएडी जो है हमारा बहुत हद तक कम हो रहा है। सीएडी मतलब करंट अकाउंट डेफिसिट, यानी जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बीच में जो डिफरेंस है वो बहुत ही हद तक हम जो है रिड्यूस कर पा रहे हैं, क्योंकि वो कभी भी पॉजिटिव नहीं हो पाएगा, वो हमेशा नेगेटिव ही रहेगा। करंट अकाउंट डेफिसिट हमेशा हमारा रहेगा। रीज़न because एक तो है कि हमारा जो कंट्री है that is the most populated country in the world, और आस्ते आस्ते जो एस्पिरेशनल क्लास है या आप बोल सकते हो कि डेट की अवेलेबिलिटी की वजह से लोगों का जो स्पेंडिंग एक्सपेंस एक्सपेंडिचर का जो कैपेसिटी है वो आस्ते आस्ते बढ़ रहा है। रिच क्लास जो है, एफ्लुएंट क्लास जो है, अपर मिडिल क्लास जो है, वो तो टिपिकली आपके टैक्स को अवॉइड करते हैं, उनके पास रिसोर्सेज के अभाव नहीं होता है। पर अगर हम देखें जो लो इनकम ग्रुप है उसके पास अभी डेट जो है वो बहुत ही आसानी से वो एक्सेस कर पा रहे हैं। और रिसेंटली जो हमने न्यूज़ देखा है वहाँ पे भी हमें ये देखने को मिलता है कि माइक्रो फाइनेंस जितने भी सारे कंपनीज हैं या माइक्रो लेंडिंग कंपनीज है, they are proactively जो है वो जा रहे हैं मार्केट में, मार्केट को एक्सेस कर रहे हैं और अपना जो मार्केट शेयर है उसको एक्सपैंड करने की कोशिश कर रहे हैं। बस जैसे मैंने बार बार कहने की कोशिश ये कर रहा हूँ कि क्रेडिट हेल्थ जो है, कोई भी बैंक जो है, कोई भी माइक्रो फाइनेंस कंपनी है, कोई भी एनबीएफसी कंपनी है, वो जब आपका लोन देना शुरू करता है और वो लोन जब वो रिकवर नहीं कर पाता है तो एनपीए होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो जब भी आपके इकोनॉमी में एनपीए बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो फिर वो डेफिनेटली आपके इकोनॉमी को अफेक्ट करता है। तो हमें क्या देखने को मिल रहा है कि अभी फोकस ये है कि हमारा देश जब एक सौ साल पुराना हो जाएगा, यानी हज़ार साल पुराना सिविलाइजेशन है, but India as a nation is was born in nineteen forty seven after breaking Akhand Bharat into three parts, that is Pakistan, मतलब पहले तो दो पार्ट था, पाकिस्तान था और इंडिया था। uh, पाकिस्तान का नाम होता है पाकिस्तान, पाक मतलब प्योर स्थान, और अभी जो है फिर पाकिस्तान जो है ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान था, जिसको आपका नाइनटीन सेवेंटी टू में आ, उसको तोड़ा गया था, बांग्लादेश फिर आपका बॉर्न हुआ था। आ, उसके बाद डेफिनेटली जैसे आपको पता है अखंड भारत में आ, जो अगर हम देखें कंपेयर करें पाकिस्तान और बांग्लादेश और India, so definitely India is growing at a largest largest scale, largest speed. So यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, India is setting near and medium term and long term goals to be a developed country by the year two thousand forty seven. The focus area includes electric mobility, digitization of payments, infrastructure and high speed expressways. So mainly यहाँ पे फोकस किया जा रहा है कि हमारा जो डिपेंडेंस है, energy dependence, primarily fuel dependence जो है उसको रिड्यूस करना पड़ेगा। जैसे मैं वही बोलने वाला था कि आपका जो है सीएडी आप डेफिसिट को कम इसलिए नहीं कर पाओगे कि जितना आपका एनर्जी कंजम्पशन होता है, फ्यूल कंजम्पशन होता है, फ्यूल आपका ज़्यादातर हम बाहर से मंगाते हैं क्योंकि India is not a energy independent country.
तो इस जगह पे इश्यूज ही हो जाते हैं कि आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा और इंपोर्ट आप किसमें करते हैं, कौन से करेंसी में करते हैं, आप करते हैं डॉलर में, डॉलर के आप कंट्रोल कर पाते हैं? नहीं, आप नहीं कर पाते। डॉलर का कौन कंट्रोल करता है? डायरेक्टली कंट्रोल करता है अमेरिका, और इनडायरेक्टली बहुत सारे कंपनी जो है, बहुत सारे कंट्रीज जो है वो उसको रेगुलेट करती हैं, उसके सप्लाई एंड डिमांड को जो है कंट्रोल करती है। So this is how it works. And इसके वजह से जो है इंडिया कैन इंडिया का जो डिपेंडेंस है ऑन फॉरेन फॉरेन इम्पोर्ट्स, उसका हमेशा जो है डिपेंडेंसी रहेगा, और जितना ज़्यादा डिपेंडेंसी रहेगा उतना ही ज़्यादा आपका फोरेक्स का मतलब पैसे का जो आउटफ्लो है out of India will be there. So this is what it is. And उसके बारे में आपका रिसेंटली आपको ये भी देखने को मिल, मिलेगा, ये आज न्यूज़ में कवर करूंगा कि वहाँ पे ये भी बताया गया कि रुपी को जो है हमें स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा अगर हम अपनी इकोनॉमी को रोबस्ट बनाना चाहते हैं और ग्रो करना चाहते हैं। Need to ensure rupee gains currency globally. So इस जगह पे प्राइम मिनिस्टर मोदी ने बताया कि भाई आरबीआई को बताया कि भाई हम जो है यहाँ पे इंडिया इंडियन रुपी को जो है ग्लोबल रोल में आना चाहिए, जैसे एक स्टैंडर्ड करेंसी बोलते हैं, जैसे आपका dollar is a standard currency, बहुत सारे कंट्रीज उसको एक्सेप्ट करते हैं, उसमें डील करनी डील करना अलाउ करते हैं। उसी जगह पे जब तक आप अपना करेंसी को ग्लोबल करेंसी नहीं बनाते हैं तो फिर आपका जो इकोनॉमी है वो उतना रोबस्ट नहीं होगा। आप बोलोगे कि चाइना चाइना में जो चाइना ईरान के साथ डील करता है, युआन यूएन में डील करता है, वो डॉलर में डील नहीं करता है। रशिया से जो वो आपका परचेज करता है वो युआन में डील करता है, तो वहाँ पे डॉलर का रिक्वायरमेंट नहीं होता। तो इसलिए आपका चाइना बहुत हद तक जो है वो आपका इंडिपेंडेंट है, एनर्जी इंडिपेंडेंट है। इसी जगह पे आज जैसे यूएस ने ईरान के ऊपर एम्बार्गो लगा के रखे हुए हैं, बहुत सारे सैंक्शन लगा के रखे हुए हैं, और इस जगह पे China it doesn't care about the sanction and all, वो डायरेक्ट आपका डील करता है। तो उस लेवल पे जब आप जाओगे, उस लेवल पे जब आप गेम खेलोगे, उस लेवल का पावर जब आपके पास आएगा तो फिर आप वर्ल्ड को जो है डिक्टेट कर पाएंगे। जैसे यूएस जो है पूरे ग्लोबली आपका डिक्टेट करता है अपने टर्म्स को, रशिया थोड़ा आपका कर रहा है, और फिर चाइना जो है वो भी अपने टर्म्स को जो है वो डिक्टेट करता है। भला बुरा कोई नहीं होता है, चाइना अमेरिका दोनों सब सेम ही है। मतलब from Indian point of view अगर आप देखोगे, हम बोलते हैं ना चाइना बुरा है, चाइना बुरा है और अमेरिका अच्छा है, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों सेम ही है। आपके लिए दोनों सेम ही है, दोनों ही आपको यूज़ करेंगे उनके खुद के बेनिफिट के लिए। आपको ये देखना पड़ेगा आप उनको कैसे यूज़ कर सकते हैं अपने बेनिफिट के लिए। इसलिए इंडिया में आपका जो IT sector है, फार्मा सेक्टर है, वो प्राइमरीली गोरों को, यानी अमेरिका में आपका IT services और जो फार्मा सर्विसेज उसको आपका फार्मा प्रोडक्ट्स को सेल करके वहाँ से डॉलर को लेके आते हैं। और इंडियन इकोनॉमी डेफिनेटली आपने देखा है कि 50 बिलियन डॉलर, 100 बिलियन डॉलर जो है आपका इनफ्लो होता है through IT services, through pharma services. So this is how you need to take benefit of their economy and make money and improve your country and your country's lifestyle and primarily बोल सकते हो कि उसका इकोनॉमिक ग्रोथ। और एक चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि आपका जो डिनर का जो खर्चा है, यानी आपका हॉस्पिटलिटी सेगमेंट में हम ये देखना पड़ेगा कि फाइन डाइनिंग, ये क्विक सर्विस रेस्टोरेंट की बात नहीं करें, फाइन डाइनिंग में जो है आपका near about five to eight percent आपको ग्रोथ देखने को मिल सकता है। एंड रीजन because यहाँ पे जो लेबर कॉस्ट है वो स्लोली एंड ग्रेजुअली वो बढ़ रहा है, रियल एस्टेट कॉस्ट बढ़ रहे हैं, फ्यूल कॉस्ट बढ़ रहे हैं, एंड डेफिनेटली जो आपके इनकम कॉस्ट है वो भी आपका बढ़ रहा है। बट आप जब किसी भी फाइन डाइनिंग रेस्टोरेंट है वहाँ पे आपका अगर कॉफ़ी का दाम अगर टेन परसेंट भी बढ़ता है तो उसमें उतना इफेक्ट नहीं होता है, बट यहाँ पे अगर आपका फ्यूल कॉस्ट, लेबर कॉस्ट और आपका रियल एस्टेट का कॉस्ट अगर बढ़ जाता है तो वहाँ पे वो डेफिनेटली वो कंट्रीब्यूट करता है, वो एडअप करता है। और गोल्ड रश जो है आपका देख पा रहे हैं कि गोल्ड रश का हालत एक्चुअली बहुत ख़राब है, गोल्ड का डिमांड बहुत ही ज़्यादा कम है, ये all time high, life time high आपका पहुंच चुका है fifty nine, sixty nine thousand, fifty thousand था, फिफ्टी फाइव थाउजेंड था, अभी sixty nine thousand. This is outrageous, marking eighteen point two percent surge in past six months, which is absolutely bonkers. Gold हमेशा स्टेबल होता है, बट यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि gold is not at all stable and यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको रिटर्न तो मिल रहा है बट आप इसमें खरीद नहीं सकते because the prices are all time high. इसकी वजह से जितने भी ज्वेलर्स हैं, क्योंकि शादी के जो सेगमेंट है, शादी में आपका गोल्ड का दाम दस लाख भी होगा तब भी लोग खरीदेंगे क्योंकि वो कल्चर कल्चरल चीज़ों में घुस चुका है। तो इसलिए गोल्ड गोल्ड का कॉन्सेप्ट क्या था, पहले भी जैसे मैंने आपको बताने बताने की कोशिश की थी, मे बी मैंने एक्सप्लेन भी किया था कि दहेज प्रथा जो है, दहेज प्रथा को कुप्रथा नहीं कहना चाहिए। रीज़न बिकॉज दहेज का प्रथा ये था कि पहले तो हम गरीब थे, देश गरीब था, शोषित था, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता था, अगर आप एक ही झोपड़े में रहते थे और अगर आप शादी करते थे तो आपको दूसरा झोपड़ा बनाना पड़ता था, उसके लिए पैसा किसी पैसा तो किसी के पास नहीं था, तो किसी ने गाय दे दिया, किसी ने चावल दे दिया, किसी ने ये दे दिया, वो दे दिया। पर हम हमारी सोसाइटी में, हमारे कल्चर में गोल्ड जो है वो कभी भी अपना वैल्यू वो लूज़ नहीं करता था, ठीक है। एक तोला, दो तोला, पचास तोला, पचास तोला, मैं वो वास्तव का डायलॉग नहीं बोल रहा हूँ, बट एक तोला, दो तोला जितना भी जिसका अफोर्ड होता था वो उसको करते थे, दान करते थे या रखते थे अपने पास। तो वो रखने का रीज़न ये था कि कभी भी कोई दिक्कत होती है कि बैंक डिपॉजिट ये सब तो तब नहीं था, तो फिर वो महाजन के पास अपना सोना गिरवी रख के पैसा उठाते थे। This was the whole concept. फिर वो आस्ते आस्ते क्या होगा कि जब देख रहे हैं कि दहेज मिल रहा है तो दहेज की जगह पे क्या होता है कि लोग डिमांड करना शुरू कर, करते हैं। और अभी जैसे आपको पता है कि दहेज कुप्रथा, मतलब मैं तो कुप्रथा नहीं मानता हूँ, बट अगर आप किसी को एक्सटॉर्ट कर रहे हैं तो वो तो आपका गलत ही है। कोई भी चीज़ जहाँ पे आप एक्सटॉर्ट कर रहे हो, आ, मतलब अगर लड़का जो है लड़की वालों से दहेज मांग रहा है, मतलब एक्सटॉर्ट कर रहे हैं, वो भी गलत है। और उसी जगह पे अगर आप शादी के बाद फिफ्टी परसेंट एलिमनी ये सब कुछ मांग रहे हो, वन टाइम सेटलमेंट मांग रहे हो, पचास करोड़ पाँच करोड़ जो भी है, वो भी गलत है। So this is how it works. So both side like no one is correct. तो कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें होती हैं, लोग अपने बेनिफिट के लिए सारा चीज़ करते हैं, बट बॉटम लाइन ये कि गोल्ड का जो कल्चर है, कल्चरल सिग्निफिकेंस वो यहीं से आता है। तो इस इसलिए सोने का दाम जितना भी होगा लोग खरीदेंगे। अभी क्या हालत है कि आपका सिल्वर का दाम भी बहुत ज़्यादा है, गोल्ड का दाम तो एब्सोल्युटली बहुत ज़्यादा है। तो लोग यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से जो परचेज करते हैं, सोवरेन गोल्ड बॉन्ड में जो जो इन्वेस्ट करके रखते हैं, या फॉर एग्जांपल फिजिकल गोल्ड भी जो परचेज करके रखते हैं, वो उसको अवॉइड करेंगे बिकॉज इस प्राइस में बेचना बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, खरीदना एकदम फायदेमंद नहीं है। So it's better to hold और sell right now, and buy का तो पोजीशन रखना ही नहीं है बिकॉज ऑल टाइम हाई है। सो, इसलिए क्या होगा कि डिमांड कम हो जाएगा तो सप्लाई बढ़ेगा, फिर से आपका जो प्राइसेस स्लम्प करेंगे, then again the cycle will go on and on and on. This is how it works.
फाइव जी का यूज़र बेस जो है जियो का हंड्रेड मिलियन क्रॉस कर चुका है, एयरटेल का जो है सेवेंटी फाइव मिलियन क्रॉस कर चुका है। सो अगेन इससे कुछ फ़ायदा होगा इकोनॉमिकली एज सच नहीं, बट वो टेक्नोलॉजिकल एनहांसमेंट या टेक्नोलॉजी का जो आपका अडेप्टेशन है वो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं किस तरीके से टेक्नोलॉजी को अडेप्ट किया जा रहा है, किस तरीके से लोग फोर जी से फाइव जी में बहुत स्लो, बहुत ही ज़्यादा स्लोली जो है वो मूव कर रहे हैं। Hotel deals hit four hundred one million dollar in two thousand twenty three. तो यहाँ पे हमें ये देखने को मिला कि भाई यहाँ पे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी जो भी हमें देखने को मिला था हॉस्पिटल होटल सेगमेंट में आपका इतना अच्छा अच्छा डील हो रहा है, बट यहाँ पे एक चीज़ मैं मिस आउट कर रहा हूँ जिसको कवर करना चाहिए वो है हॉस्पिटल, यानी हॉस्पिटल मेडिकल यहाँ पे भी बहुत तगड़े लेवल का इन्वेस्टमेंट हो रहा है और बहुत सारे जो अब आपका फ्रेंचाइजी या चेन हॉस्पिटल्स है वो भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, अपने कैपेसिटी को एक्सपैंड कर रहे हैं ताकि नेक्स्ट पाँच छः दस साल के अंदर जब वो एजिंग पॉपुलेशन आएगा, बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, तो फिर वो यहाँ पे अपना जो है ट्रीटमेंट करवा सकेंगे और फिर इस ये जो सेगमेंट है, ये जो इंडस्ट्री है वो बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। इंडिया इंक का जो फंड रेजिंग है via bond touches record 9.77 lakh crore. भाई इंडियन कंपनीज बॉन्ड के माध्यम से बहुत तगड़े लेवल का पैसा उठा रहे हैं और इसका मतलब ये है कि <laughs> आपको ये आप देखोगे ये पैटर्न है, जो नए नए आईपीओस हैं वो अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा आईपीओस आ रहे हैं और ये जो मैच्योर कंपनी है जिनको फंड रेजिंग करना है तो वो अभी इक्विटी मार्केट में फंड रेजिंग नहीं कर रहे हैं, वो इक्विटी मार्केट में फंड रेजिंग नहीं कर रहे हैं, बट वो बॉन्ड के माध्यम से फंड रेजिंग कर रहे हैं। और यहाँ पे जो गोरा है यानी बाहर का जो गल्फ का पैसा है या आपका गोरे का पैसा है या आपका जो सिंगापुर, मॉरिशस या साइप्रस से जो पैसा आ रहा है, केमैन आइलैंड से जो पैसा आ रहा है, वो पैसा यहाँ पे इंडिया में आ रहा है, वो बॉन्ड के माध्यम से इजीली मिल रहा है। बिकॉज वो बंदा है उसको पता है कि जो मतलब गोरा है या जो आपका गल्फ का मनी है उसको पता है कि भाई मार्केट जो है बहुत ही वोलेटाइल है अभी, जब तक आपका अमेरिका में इलेक्शन नहीं होते हैं, इसराइल में इसराइल का वॉर चल रहा है, पैलेस्टाइन इसराइल का वॉर चल रहा है, रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है। सो अभी जो एक ग्लोबल टेंशन था चाइना और यूएस के बीच में वो अभी थोड़ा सा सबसाइड हो गया। तो अभी दुनिया में अगर हम देखें जो जो इम्पोर्टेंट वॉर, इम्पोर्टेंट एज इन जो थोड़ा सा सुर्खियों में रहता है वो इसराइल और रशिया वाला वॉर है। बाकी अफ्रीका में throughout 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 the year आपका कहीं ना कहीं सिविल वॉर हो रहा है, मैसेकर हो रहा है, बट अफ्रीका में एज सच क्योंकि uh, लोग वहाँ पे उसको लूट नहीं जाते हैं तो उसका उतना सिग्निफिकेंस नहीं है uh, और उसका ग्लोबल जियोपॉलिटिकल उतना इंपॉर्टेंस नहीं है। That is the reason why वहाँ पे इतने एथनिक क्लेंजिंग हो रहे हैं, अभी भी हो रहा है, ऐसा नहीं कि पहले पहले होता था, आपने डेफिनेटली वीडियोस भी देखे होंगे या डॉक्यूमेंट्री सुना होगा, वो सेम चीज़ आज आज भी हो रहा है। Ethnic cleansing based on religion, based on a tribe, अभी भी वहाँ पे एथनिक क्लेंजिंग हो रहा है, बट वो किसी को मतलब no one you know typically cares more about it. So economic अगर हम देखें पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी उतना पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है और उसी जगह पे uh, वो जानते हैं कि भाई यहाँ पे अभी इक्विटी मार्केट में पैसा डालना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है, so they are also doing the balancing act and इसलिए जो पैसा है पैसा वो तो रख नहीं सकते, इसलिए वो बॉन्ड मार्केट में डाल रहे हैं और यूएस बॉन्ड मार्केट में डालेंगे या यूरोपियन बॉन्ड मार्केट में डालेंगे तो उतना ज़्यादा रिटर्न आएगा नहीं। So that is the reason why they are investing and they are you know giving out bonds to much more stable markets. That is one of the market is India.
One of the market is India and China में भी पैसा जा रहा है, बट इंडिया चाइना में आपका हाउसिंग बबल है, बैंकिंग सिस्टम में कोलैप्स हो रहा है शेडो बैंकिंग की वजह से। सो, यहाँ पे इंडिया is मतलब बोल सकते हो कि बेस्ट आउट ऑफ वर्स, ठीक है, इसलिए वो यहाँ पे इंडिया में पैसा डाल रहे हैं। इजीली अवेलेबल कैपिटल अवेलेबल है और उसको यूटिलाइज किया जा रहा है बाई लार्ज कैप कंपनीज और you know corporate companies. और भयानक गर्मी आने वाली, आईएमडी जो है उसने बोला बताया कि एक्सट्रीम हीट है अप्रैल जून में, और जब एक्सट्रीम हीट होगा तो डेफिनेटली आपका जो जो सीज़न है या जो खेती बाड़ी वहाँ पे आपका ड्राई स्पेल होने की वजह से क्रॉप का जो डैमेज होने के चांसेस ज़्यादा हैं और यहाँ पे जो उपज होनी चाहिए या उपज होने के जो एक्सपेक्टेशन है उसको अफेक्ट कर सकता है। So we can expect some kind of inflation, increase in inflation और यहाँ पे एफसीआई के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर रहेगा एक्यूमुलेट करने के लिए, ताकि मार्केट में जब uh, क्योंकि आस्ते आस्ते नेक्स्ट एक दो महीने के अंदर आप देखोगे इन्फ्लेशन बहुत हद तक बढ़ेगा और this will not be one of the reason will be जितना आपका एकरेज होना चाहिए था, जितना आपका आउटपुट होना चाहिए था उतना नहीं मिलेगा। उसी के साथ साथ आपका होर्डिंग बहुत अच्छे लेवल पे शुरू हो जाएगा क्योंकि इलेक्शन आ रहा है तो बहुत सारे स्टेट्स में होर्डिंग बहुत अच्छे लेवल पे होगा और होर्डिंग जब भी होगा या ब्लैक मार्केटिंग होगा तो फिर प्राइसेस इवेंचुअली शॉर्ट अप करेंगे और फिर जो मिडिल क्लास है, लो इनकम ग्रुप है तो उसके उसका जो हालत है वो टाइट होगा। And again this will be blamed on the current ruling governments. This is how politics works. अंदर की चीज़ें सब कुछ चलती रहती हैं, जिसको मुनाफा कमाना होता है वो कमा लेता है। यहाँ पे आपको भी देखना है कि इसका जो नेगेटिव इम्पैक्ट होगा वहाँ से आप कैसे पैसा कमा सकते हैं। सो एफ सी आई जो है उसके ऊपर प्रेशर रहेगा और बाहर से जो है इम्पोर्ट का जो प्रेशर है, importers will be making a lot of money and जो ब्लैक मार्केटिंग कर रहे हैं, होर्डिंग कर रहे हैं, they will be making a lot of money, a lot of political parties will be also making money. But यहाँ पे जो नेट लूजर होगा वो है आम जनता। uh, इसलिए आपको आम नहीं, आपको गुठली होना पड़ेगा अगर आपको <laughs> सर्वाइव करना है तो। कौन कौन इफेक्ट होगा? Companies involve in agriculture, food production and basically food storage, जो इम्पोर्ट का काम करते हैं और यहाँ पे जो कूलिंग सोल्यूशन या कोल्ड स्टोरेज चलाते हैं उन पे आपका जो है इफेक्ट हल्का फुल्का देखने को मिल सकता है। और ये सारे न्यूज़ जो आपको हमारे वेबसाइट में मिल जाएंगे। अगर आप मेंबरशिप लेते हैं तो डेफिनेटली हमारे वेबसाइट में जाके आप मेंबरशिप ले सकते हैं, सारा अपडेट्स आपको वहाँ पे मिल जाएगा, सारे आर्टिकल्स को आप बहुत ही आसानी से एक्सेस कर पाएंगे। Mubadala plans big deals in India health space, तो मेडटेक और हेल्थ हेल्थ केयर में डेफिनेटली बहुत अच्छा पैसा आएगा। और यहाँ पे अबू धाबी का जो सॉवरेन फंड है वो Mubadala investment company, so it is looking to spend near about 200 to 500 million dollar, so that is near about 2000 to 4500 crore rupees. और यहाँ पे वो पैसा डाल रहे हैं, वो पैसा और डालेंगे और मेडटेक में भी और भी ज़्यादा पैसा आएगा। Micro lenders look ways to tackle skew in credit reach, तो वही बोल रहे हैं कि जो दस स्टेट में ही उनका 85% बिजनेस चल रहा है वो उसको आपका ग्रो करना चाहते हैं, बहुत सारी जगह पे मूव करना चाहते हैं और गरीब लोगों को और ज़्यादा लोन दे के या इजी क्रेडिट पहुंचा के उनसे जो है ज़्यादा वो लेवरेज करके पैसा उठाना चाहते हैं। So again low income group जब भी उसको ईजी एक्सेस मिल जाता है क्रेडिट का, तो उसको टिपिकली सही जगह पे वो यूटिलाइज नहीं करते हैं और जो एस्पिरेशनल जो चीज़ें होती हैं वो उसको परचेज करते हैं, जिससे एज सच उनका वैल्यू क्रिएशन या इनकम जनरेशन नहीं होता है। So definitely और very good initiative by the by these industries and इसका जो एंसिलरी इंडस्ट्रीज है या इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग वाला जो बिजनेस है या वो सेगमेंट है वो डेफिनेटली यहाँ पे ग्रो करेगा। सनोफी जो है वो इंडिया में एक से दो प्रोडक्ट हर साल लॉन्च करेगा एंड इंसुलिन ग्लार्गाइन, लिक्सेसेनाटाइड और प्राइमरीली आपका बीपी और डायबिटीज़ के आपके ड्रग्स को वो इंडिया में सेल करेगा। हेल्थ टेक में हायरिंग तगड़े लेवल पे ग्रो करने वाला है, जैसे मैंने बताया कि health tech will be the new fintech and the Covid के टाइम में जिस तरीके से एडटेक ग्रो कर रहा था उसी तरीके से हेल्थ टेक अभी बहुत अच्छे लेवल पे ग्रो करेगा। और आप कुछ दिन बाद देखोगे फार्मा टेक बोल के भी एक चीज़ आएगा, फार्मास्यूटिकल ऑलरेडी है बट वही फार्मा है, डायग्नोस्टिक टेक, मेड टेक, वो मेड टेक के अंदर ही उसको हम डाल सकते हैं। बाईजू फिर से आपका सैलरी दे ही नहीं पा रहा है और यहाँ पे हालत एक्चुअली बहुत ख़राब है। सो लेट्स सी, बाईजू का पता नहीं क्या होगा, but I I feel very sad for Byju's. So that's it for today. Thank you for watching this video. कोई भी क्वेश्चन क्वेरी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मिलते हैं आपके साथ कल। जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ था मैंने वो कवर कर लिया आज के लिए। और अगर आप बाकी जो न्यूज़ है वो अगर आप चेक करना चाहते हैं तो डेफिनेटली हमारे वेबसाइट में जाइए, टुडेज न्यूज़ पे क्लिक कीजिए और सारा चीज़ जो है बहुत ही आसानी से आप एक्सेस कर पाएंगे। सारा इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो आपका सिंपल भाषा में एक्सप्लेन कर दिया गया है। और सारा आर्टिकल अगर आप एक्सेस करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको मेंबरशिप लेना पड़ेगा। बहुत ही आसानी से आप सारे कंटेंट को एक्सेस कर पाएंगे। Ten rupees per day monthly अगर मेंबरशिप लेते हैं। और अगर आपको कोई दिक्कत होता है तो डेफिनेटली आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर आपका दिया हुआ रहेगा। जैसे आप देख पा रहे हैं हर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हम short term long term simple भाषा में आपको समझा देते हैं। और इस नंबर पे आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं व्हाट्सएप पे, और कोई भी दिक्कत होती है you can will be more than happy to help you out. So हमारा हेल्पलाइन नंबर जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। So thank you for watching this video. कोई भी क्वेश्चन कोई कमेंट सेक्शन में बताएं। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए and I will see you tomorrow. Take care, bye bye, जय हिंद।